हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम capital and revenue transactions discuss करेंगे और ये accounts की एक बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट CONCEPT है। हमें accounts बनाते वक्त capital और revenue TRANSACTIONS को अलग तरह से सेपरेट करके आइडेंटिफाई करना और रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अदरवाइज़ जो accounts हैं वो पूरी तरह फॉल्स और मिसलीडिंग रिजल्ट्स जो हैं वो यूज़र्स को देंगी। तो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? accounting इंफॉर्मेशन, जो करेक्ट accounting इंफॉर्मेशन है वो यूज़र्स ऑफ accounting रिकॉर्ड्स तक पहुंचाना। तो अगर आपकी accounting इंफॉर्मेशन ही गलत हो जाए तो आपका जो basic objective of preparing the accounts है वो ही नहीं फुलफिल होता है। तो अगर आपको अपनी accounts बनाने की ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करना है तो आपको capital और revenue TRANSACTIONS में एक क्लियर distinction करना पड़ेगा और उन्हें अपने वे में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं यहाँ क्या लिखा है। Failure to separate the capital and revenue transactions will produce false accounting results. क्या लिखा है कि failure to separate the capital and revenue transactions will produce false accounting results and eventually mislead the users of accounting information. तो जाहिर सी बात है कि अगर accounting रिजल्ट्स ही फॉल्स या गलत होंगी तो जो उन्हें पढ़ेगा या जो उन रिजल्ट्स को स्टडी करके डिसीशंस लेगा उनकी डिसीशंस भी गलत होंगी और वो मिसलीड हो जाएंगे। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल जहाँ पे गलती हो सकती है कि आप किसी capital ट्रांजैक्शन को revenue ट्रांजैक्शन ट्रीट कर लें या वाइस वर्सा। चलिए देखते हैं पहली क्या है। Purchase of machinery may be charge to purchase account. तो होता क्या है, मशीनरी तो एक एसेट है, तो जब आप मशीनरी परचेज करेंगे तो आपको एसेट अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा, लेकिन गलती से आपने क्या किया, उसे परचेज अकाउंट में चार्ज कर दिया। अब जब आप मशीनरी अकाउंट डेबिट करते हैं तो वो एक capital ट्रांजैक्शन होनी चाहिए, लेकिन गलती से आपने परचेज अकाउंट डेबिट कर दिया, मतलब ये एक नॉमिनल अकाउंट है और आपने जब इसको डेबिट किया मतलब आपने इसे एक revenue ट्रांजैक्शन के हिसाब से रिकॉर्ड कर लिया। तो इसके कारण क्या होगा कि आपकी जो एक्सपेंडिचर है, करंट ईयर की एक्सपेंडिचर जो परचेजेज होती है वो इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि आपने खरीदा तो है मशीनरी पर उसे आपने अपने परचेज अकाउंट में डेबिट करके दिखाया, तो आपकी परचेज यानी कि एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो जाएगी। एक्सपेंडिचर इंक्रीज होने के कारण आपकी प्रॉफिट्स जो हैं वो अंडर स्टेटेड हो जाएंगी, यानी कि कम हो जाएंगी प्रॉफिट्स। तो जितनी प्रॉफिट्स आपको इस साल में आनी चाहिए थी उतनी प्रॉफिट्स बुक्स शो नहीं करेगा। और मशीनरी के केस में क्या होगा, मशीनरी एक एसेट है, इसे डेबिट करना चाहिए था, तो मशीनरी जब आप खरीद रहे हैं तो आपकी एसेट की वैल्यू बढ़नी चाहिए थी, लेकिन एसेट की वैल्यू यहाँ पर बढ़ नहीं रही है, उसकी जगह पर एक एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है। तो आपकी जो एसेट भी होगी, मशीन भी होगी, वो भी अंडरस्टेटेड रहेगी, क्योंकि इसकी वैल्यू बढ़नी चाहिए थी। आपने जो मशीन खरीदी उस परचेज के कारण आपकी वैल्यू जो है वो बढ़नी चाहिए थी, लेकिन आपने उसे मशीन अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं करके परचेज अकाउंट में रिकॉर्ड कर दिया, तो आपकी मशीन भी फाइनली अंडरस्टेटेड ही रह गई। आइए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। रिपेयर्स टू बिल्डिंग में भी चार्ज टू बिल्डिंग अकाउंट।
अब हो सकता है कि आपने किसी बिल्डिंग की रिपेयर्स करवाई और आपने उस रिपेयर्स को बिल्डिंग अकाउंट में ही डेबिट कर दिया, तो इसमें क्या गलती हुई है? रिपेयर्स टू बिल्डिंग जो है, ये रिपेयर्स टू बिल्डिंग ये एक्चुअली है एक revenue ट्रांजैक्शन। आपने बिल्डिंग में नॉर्मल रिपेयर्स कराई हैं, ये करंट ईयर के खर्चे हैं, ये revenue ट्रांजैक्शन है, लेकिन आपने क्या किया, गलती से उसे बिल्डिंग अकाउंट में ही चार्ज कर दिया, बिल्डिंग अकाउंट में डेबिट कर दिया। तो क्या हुआ, आपका बिल्डिंग की जो वैल्यू बढ़ गई है, आपने नॉर्मल से रिपेयर कराई है फिर भी उसके कारण आपकी बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ गई जो कि नहीं होनी चाहिए थी, और आपने ये खर्चा जो है वो दिखाया नहीं, तो खर्चा नहीं दिखाने के कारण जो है आपका प्रॉफिट जो है वो ओवर स्टेटेड हो गया। तो देख लीजिए यहाँ पर प्रॉफिट जो है आपका ओवर स्टेटेड हो जा रहा है, मतलब ज़्यादा दिख रहा है, और आपने ये खर्चे जो है वो बिल्डिंग अकाउंट में डेबिट कर दिए, मतलब कि आपकी जो बिल्डिंग अकाउंट है उसकी भी वैल्यू बढ़ गई, तो आपके profits as well as building दोनों मिसलेड हो जाएंगे, दोनों ओवर स्टेटेड हो जाएंगे। सेम केस में आपने sale proceeds of a furniture may be treated as an income. आपने बिजनेस की एक एसेट बेच दी, फर्नीचर थी, उसे आपने बिजनेस में इनकम की तरह रिकॉर्ड कर लिया, जो कि गलत है। कभी भी किसी फिक्स्ड एसेट को अगर हम सेल करते हैं तो उसकी इनकम जो है, उससे अगर कोई इनकम होती भी है तो उसे हमें revenue इनकम ट्रीट नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमने यहाँ की, तो इसके कारण हमारी प्रॉफिट्स और फर्नीचर दोनों ओवर स्टेटेड हो जाएंगी। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि capital और revenue जो transactions हैं, capital और revenue, इन transactions के दो पार्ट्स हैं। एक होते हैं capital और revenue एक्सपेंसेस और capital और revenue इनकम्स। तो आज के इस वीडियो में हम capital और revenue के जो एक्सपेंसेस है वो देखेंगे। तो सबसे पहले चलिए देखते हैं कि capital एक्सपेंसेस क्या होती हैं, आइए देख लेते हैं। तो ये है हमारी capital एक्सपेंसेस की डेफिनेशन है यहाँ पर। चलिए देखते हैं क्या लिखा है। If the benefit of an expenditure is not fully consumed within an accounting period but spreads over several periods, it is called a capital expenditure. If the benefit of an expenditure, अगर किसी एक्सपेंडिचर की बेनिफिट या किसी खर्चे से जो आपको बेनिफिट मिल रही है वो एक accounting पीरियड में फुल्ली कंज्यूम नहीं हो रही है, लिखा है is not fully consumed within an accounting period, मतलब आप कुछ खर्च कर रहे हैं लेकिन उस खर्च से जो आपको बेनिफिट मिलेगा वो सिर्फ एक accounting पीरियड में नहीं मिलेगा, बल्कि ओवर सेवरल accounting पीरियड्स में मिलेगा। मान लीजिए कि ये एक टाइमलाइन है, और यहाँ पे जो ये पिलर्स हैं ये ईयर्स है, zero one two three four five, पाँच साल की एक टाइमलाइन है। तो ये हो गए ईयर्स। अब आपने इस पॉइंट पे एक खर्चा किया है और ये जो है ये आपकी करंट accounting पीरियड है, करंट accounting पीरियड। तो आपने इस पॉइंट पे कोई खर्चा किया, लेकिन इस खर्चे से जो आपको बेनिफिट मिलने वाला है वो सिर्फ इस पीरियड के लिए नहीं बल्कि मोर देन दिस पीरियड, मतलब एक से ज़्यादा पीरियड्स के लिए आपको मिलने वाला है। तो ऐसी कोई भी जो एक्सपेंडिचर होगी उसे हम capital expenditure कहते हैं। अब चलिए देखते हैं कि capital expenditure में कौन-कौन सी एक्सपेंडिचर इंक्लूड की जाती है। तो capital expenditure includes expenditure incurred for purchasing और कंस्ट्रक्टिंग फिक्स्ड एसेट्स। तो किसी भी फिक्स्ड एसेट को परचेज या कंस्ट्रक्ट करने के लिए हम जो खर्चे करते हैं उसे वो capital expenditure होगी। फिक्स्ड एसेट्स के एग्जाम्पल्स हैं land, building, plant, furniture etcetera. और फिक्स्ड एसेट की फीचर क्या है? फिक्स्ड एसेट्स की ये खासियत है कि वो बिजनेस में रीसेल के लिए नहीं होती हैं। They are not held for resale but for long term use in the business. तो हम जब भी कोई बिल्डिंग खरीदते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपने अपने बिजनेस के लिए एक दुकान खरीदी है, तो वो दुकान आपने रीसेल के लिए नहीं खरीदी, आपको उस दुकान को बेचने की इच्छा से नहीं खरीदी है, आपने उस दुकान को इसलिए खरीदा है क्योंकि आप उस दुकान या उस प्रीमाइसिस में अपनी बिजनेस को सेटअप करना चाहते हैं और उस प्रीमाइसिस को या उस दुकान को यूज़ करके आप अपनी बिजनेस कंटिन्यू करेंगे। पर आपके मन में ये कभी भी ये इच्छा नहीं रहती है कि मैंने उस दुकान को जो है वो रीसेल करने के लिए खरीदा है। या आप समझ लीजिए कि आपने अपने बिजनेस के लिए कोई प्रोडक्शन के लिए कोई मशीन खरीदी है, तो ये मशीन भी जो है वो long term use in business के लिए आपने खरीदी है, रीसेल के लिए नहीं खरीदी। तो ये सारे एसेट्स जो होते हैं जो बिजनेस में रीसेल के लिए नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म यूज के लिए खरीदे जाते हैं, उन्हें फिक्स्ड एसेट्स कहते हैं। और फिक्स्ड एसेट्स खरीदने में हमारी जो एक्सपेंडिचर होती है, खरीदने में या बनाने में, हो सकता है कि बिल्डिंग आपने खुद कंस्ट्रक्ट की हो या मशीन आपने खरीदी हो, इनके ऊपर हमारा जो खर्चा होता है वो capital expenditure माना जाता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, ये तो हो चुकी। For making additions to any existing fixed asset. अब मान लीजिए आपके पास एक बिल्डिंग थी पर आपने उसमें दो रूम्स और जोड़ दिए हैं, एक्सटेंशन कर ली, या आपकी एक मशीन में आपने उसकी कुछ कैपेसिटी इंक्रीज करने के लिए आप एक और मशीन ले आए, या इसी मशीन में कुछ आपने इंक्रीज किया, या कोई नई मशीन खरीदी, तो कोई एग्जिस्टिंग एसेट में अगर आप कोई एडिशन भी करते हैं तो वो भी आपकी capital expenditure कहलाती है।
चलिए थर्ड पॉइंट देखते हैं। For increasing the income earning capacity of business. कोई भी खर्चा जो आपकी बिजनेस की जो इनकम अर्निंग कैपेसिटी है, इनकम अर्निंग कैपेसिटी यानी आपकी बिजनेस की जो कमाई करने की जो क्षमता होती है उसको अगर बढ़ा दे कोई भी एक्सपेंडिचर, तो वो एक्सपेंडिचर भी capital expenditure होगी। अब इसका एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा। मान लीजिए कि आपकी एक कार रनिंग की बिजनेस है, आप गाड़ियां हायर पे देते हैं और आपने सारी गाड़ियों की जो इंजन है उसे पेट्रोल से डीजल इंजन में चेंज करवा दी। तो जब आप पेट्रोल से डीजल इंजन में चेंज करेंगे तो आपका क्या होगा, इसके कारण आपका जो कॉस्ट है वो रिड्यूस होगा, क्योंकि डीजल की कॉस्ट कम है और पेट्रोल की कॉस्ट ज़्यादा है। तो अगर आप इंजन कर दें तो कार की रनिंग कॉस्ट कम हो जाएगी और रनिंग कॉस्ट कम होगी तो आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। तो अर्निंग कैपेसिटी आप कैसे बढ़ा सकते हैं? या तो आपको अपनी कॉस्ट कम करनी है या आपको आपकी इनकम बढ़ानी है। दोनों ही केसेस में आपकी प्रॉफिट जो है वो इंक्रीज होती है। तो इस केस में जहां पर आप कार की इंजन को पेट्रोल इंजन निकाल कर डीजल इंजन लगा रहे हैं वो एक capital expenditure होगी, क्योंकि वो आपकी बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ा रही है। मान लीजिए कि आपने एक और एग्जांपल है कि आपने अपनी, आपकी एक सिनेमा हॉल है और उसके सीट्स आपने चेंज करवाए, तो हो सकता है कि सीट्स चेंज करवाने के कारण आपकी जो है इनकम या revenue वो बढ़ गई हो। हो सकता है आपने ज़्यादा लग्जरी गद्देदार सीट्स लगवाए हो, कंफर्टेबल सीट्स लगवाए हो, जिसके लिए आप अपनी टिकट प्राइसेस बढ़ा सकें। तो टिकट प्राइसेस बढ़ेंगी तो आपकी revenue बढ़ेगी, revenue बढ़ेगी तो प्रॉफिट बढ़ेगी। तो उस केस में ये एक्सपेंडिचर जो सीट चेंज करने की एक्सपेंडिचर जो होगी वो capital expenditure होगी। पर इन केस मान लीजिए कि आपने सीट्स चेंज करवाई, पुरानी सीट्स थी, टूट फूट गई थी और आपने उनकी जगह पर नई सीट्स लगवा दी, पर आपकी नई सीट्स लगाने के कारण टिकट का प्राइस आप बढ़ा नहीं सकते और नई सीट्स लगाने के कारण ना आपकी कॉस्ट कम हुई ना आपकी revenue में कोई बढ़ोतरी हुई। तो उस केस में ये एक्सपेंडिचर जो होगी वो revenue एक्सपेंडिचर कहलाएगी, ना कि capital expenditure, because इस एक्सपेंडिचर के कारण आपकी इनकम अर्निंग कैपेसिटी में कोई इंक्रीज नहीं हो रहा। आशा करता हूं कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं इसे स्टार मार्क कर रहा हूं। आपको हमेशा ये चीज़ याद रखनी है अपनी लाइफ में, अगर आप सही तरीका से capital और revenue एक्सपेंडिचर्स की distinction करना चाहते हैं तो ये पॉइंट आपको हमेशा याद रखनी पड़ेगी। अच्छा चलिए आगे देखते हैं। For acquiring a benefit of an enduring nature और अ वैल्यूएबल राइट। तो यहाँ पर हम जनरली इनटेंजिबल एसेट्स की बात कर रहे हैं, जहाँ पर हमें कुछ ऐसी बेनिफिट मिलती है या राइट्स मिलती है जिसे यूज़ करके हम अपने बिजनेस में फ़ायदा कर सकते हैं, जैसे कि पेटेंट्स हैं, नो हाउ है, गुडविल है। तो ये सारी जो ऐसी एसेट्स हैं जो दिखाई तो नहीं देती हैं पर हमें अपनी बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी को इंक्रीज करने में हेल्प करती हैं। नो हाउ, पेटेंट्स, पेटेंट्स आपको पता ही होगा कि कुछ टेक्नोलॉजी आपने डेवलप की और आपने उसे पेटेंट करवा ली ताकि कोई और उसे यूज़ ना कर सके, तो उस टेक्नोलॉजी को पेटेंट कराने के कारण कोई और उसे यूज़ नहीं कर पाएगा और आपको अपने बिजनेस में ग्रोथ मिलेगी। तो ये एक तरह की एसेट है। गुडविल भी जो है वो भी एक एसेट है और आपको दूसरे बिजनेसेस से ज़्यादा इनकम अर्न करने की कैपेसिटी देता है ये। तो इन इस टाइप के एसेट्स को अक्वायर करने के लिए, किसी पेटेंट को करवाने के लिए या किसी तरह की नो हाउ को, नो हाउ मतलब कोई टेक्नोलॉजिकल सीक्रेट या कुछ भी आपको एक्वायर करने के लिए कोई खर्चा अगर हो तो वो भी capital एक्सपेंडिचर्स होते हैं। अब यहाँ पर एक नोट मैंने लिखा है, all items of capital expenditure result in assets which appear in the balance sheet. अब सारे capital expenditure जब आप करते हैं, capital expenditure, तो उससे क्या जन्म लेती हैं? उससे एसेट्स जन्म लेती हैं। किस तरह की एसेट्स? फिक्स्ड एसेट्स। और ये जो एसेट्स हैं इन्हें हम बैलेंस शीट में रिकॉर्ड करते हैं। तो ये हमने इस नोट में लिखा है। अब capital एक्सपेंडिचर्स तो हो गई, चलिए हम revenue एक्सपेंडिचर्स देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सिमिलर तरीके से revenue एक्सपेंडिचर की भी जो है डेफिनेशन लिख रखी है। चलिए पढ़ते हैं। If the benefit of an expenditure incurred in an accounting period is consumed in the same period, then it is called a revenue expenditure. बहुत ही सिंपल है, ये एक accounting पीरियड है, यहाँ पर आपने एक खर्चा किया, एक एक्सपेंस किया है, और इस एक्सपेंस की जो बेनिफिट है ये बेनिफिट इसी accounting पीरियड के अंदर आपने एंजॉय कर ली, ये बेनिफिट कैरी फॉरवर्ड नहीं हो रहा है। इस accounting पीरियड की जो बाउंड्री है, इस बाउंड्री के बियॉन्ड कैरी फॉरवर्ड नहीं हो रहा है। जैसे capital expenditure के केस में आपने देखा था कि उसकी जो बेनिफिट है वो एक से ज़्यादा accounting पीरियड्स में स्प्रेड हो रही थी, पर revenue एक्सपेंडिचर के केस में जो बेनिफिट होती है वो उसी साल यूज़ हो जाती है जिस साल हम वो एक्सपेंडिचर करते हैं। इसकी बहुत कॉमन सी एग्जाम्पल है रेंट। आप एक साल के लिए रेंट देते हैं और आप उसका बेनिफिट जो है, मतलब उस प्रीमाइसिस को आप एक साल तक एंजॉय कर सकते हैं। या अपने एम्प्लॉयज़ की जो सैलरीज होती हैं, आपने किसी पीरियड के लिए सैलरी दी और उसकी बेनिफिट जो है आप उसी पीरियड तक एंजॉय कर सकते हैं। तो ये सारी revenue एक्सपेंडिचर्स होती हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं। Revenue expenditures do not increase the earning capacity of the business nor does it bring an asset into existence. अब यहाँ पे क्या कहा गया है कि जैसे capital expenditure के केस में हमने बताया था कि capital एक्सपेंडिचर्स जो होती हैं वो बिजनेस की इनकम अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ा देती हैं, पर revenue एक्सपेंडिचर के केस में ऐसा है कि वो बिजनेस की इनकम अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ाती नहीं है, ना ही वो किसी नए एसेट को जन्म देती हैं। मतलब revenue एक्सपेंडिचर से आपको इंक्रीज्ड अर्निंग्स नहीं मिलती और न्यू एसेट भी, ये दोनों चीज़ें आपको नहीं मिलती हैं। तो क्या होता है revenue एक्सपेंडिचर से? revenue एक्सपेंडिचर जो है वो आपको बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी को मेंटेन करने में हेल्प करती है। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है इट मेंटेन्स, मेंटेन मतलब जैसा आप बिजनेस करते आ रहे हैं वैसा ही आप बिजनेस फ्यूचर में भी करते रहें, इसके लिए आपको तो कुछ खर्चे करने ज़रूरी होते हैं जिसे हम कहते हैं expenses for running the business. तो वो खर्चे revenue एक्सपेंडिचर्स होते हैं, वो बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी को मेंटेन करते हैं पर इंक्रीज नहीं कर पाते। अगर कोई भी खर्चा बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी को इंक्रीज कर देता है तो वो capital expenditure हो जाता है, revenue नहीं। और चलिए revenue एक्सपेंडिचर में कौन-कौन सी एक्सपेंडिचर्स इन, इंक्लूड होती है वो हम देखते हैं। Revenue expenditures includes expenditure incurred for acquiring assets for resale at a profit और for conversion into finished products. तो हम बिजनेस में कुछ एसेट्स खरीदते हैं। अब ये एसेट्स कौन से हैं? फॉर रीसेल वाले हैं, रीसेल एट अ प्रॉफिट। तो हम कौन सी एसेट्स रीसेल के लिए खरीदते हैं? गुड्स खरीदते हैं। गुड्स जो है, कोई भी बिजनेसमैन जो ट्रेडर होता है वो कुछ गुड्स खरीदता है और उन्हें एक प्रॉफिट पे बेचता है। तो ये गुड्स भी एक तरह से उसकी एसेट ही है, पर ये बिजनेस में लॉन्ग टर्म यूज के लिए नहीं खरीदी गई, बल्कि इंटेंशन है कि इन्हें खरीद के हम बिजनेस में एट अ प्रॉफिट में रीसेल कर देंगे। तो इस तरह के एसेट्स को फिक्स्ड एसेट्स नहीं कहते, ये करंट एसेट्स की कैटेगरी में आता है और ये जनरली गुड्स होते हैं। और कुछ एसेट्स हम खरीदते हैं कन्वर्शन इनटू फिनिश्ड प्रोडक्ट्स। तो अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हैं तो मैन्युफैक्चरर के केस में आप रॉ मटेरियल्स खरीद सकते हैं, रॉ मटेरियल्स, और इन रॉ मटेरियल्स पे कुछ कन्वर्शन प्रोसेस या प्रोडक्शन प्रोसेस यूज करके आप इन्हें फिनिश्ड प्रोडक्ट्स में बदल सकते हैं। फिनिश्ड प्रोडक्ट्स में बदलने के बाद आप इन्हें रीसेल कर सकते हैं एट अ प्रॉफिट। तो ये जो खर्चे होते हैं गुड्स खरीदने में, रॉ मटेरियल्स खरीदने में, फिर उन्हें कन्वर्ट करने में फिक्स्ड प्रोडक्ट्स में, ये खर्चे revenue एक्सपेंडिचर्स होते हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं, expenditures for maintaining fixed assets in working order. अब आपकी फिक्स्ड एसेट्स तो आपको बिजनेस में लॉन्ग टर्म बेनिफिट देती है, लेकिन फिक्स्ड एसेट्स को उनकी एग्जिस्टिंग कंडीशन में मेंटेन करने के लिए जो खर्चे किए जाते हैं वो revenue एक्सपेंडिचर्स होते हैं। मान लीजिए आपकी एक बिल्डिंग है, आप एक होटल के मालिक हैं, ये आपकी होटल की बिल्डिंग है, इसमें पाँच फ्लोर्स हैं और हर फ्लोर में चार रूम्स हैं। तो ये आपका, ये बिल्डिंग जो है होटल, ये आपका एक एसेट है जिसके कारण आप अपनी बिजनेस चला पा रहे हैं। लोग यहाँ पर आते हैं, रूम्स रेंट पे लेते हैं और आपको उनसे revenue मिलती है। ये हो गई आपकी होटल बिल्डिंग।
तो ये बिल्डिंग आपका फिक्स्ड एसेट है। पर आपने देखा होगा कि होटल्स को, होटल की बिल्डिंग्स को ताकि वो अट्रैक्टिव दिखें और कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सके, उन्हें हर साल मेंटेन किया जाता है, बहुत ही सफाई से रखा जाता है, रिपेयर्स किए जाते हैं, जहाँ भी थोड़ी सी भी कुछ हो जाए आ, कलर किया जाता है, हर साल इसे पेंट किया जाता है, हमेशा साफ़ सुथरा रखा जाता है। तो इस एसेट को इसकी वर्किंग कंडीशन में मेंटेन करने के लिए, जैसे पेंटिंग, सफाई, रिपेयर्स वगैरह जो भी खर्चे होते हैं, उसे हम revenue एक्सपेंडिचर कहते हैं। तो कौन सी expenditures? For maintaining fixed assets in working order. उन्हें अपने आ, काम करने या चलती हुई स्थिति में रखने के लिए जो खर्चे हम करते हैं फिक्स्ड एसेट्स को वर्किंग ऑर्डर में रखने के लिए, उन्हें हम revenue एक्सपेंडिचर्स कंसिडर कहते हैं, करते हैं, सॉरी। इसमें जो होता है फिक्स्ड एसेट्स में कोई इंक्रीज नहीं होता, बल्कि फिक्स्ड एसेट्स की जो कंडीशन है वो बरकरार रहती है। टूट फूट जाए तो रिपेयर कर देते हैं, कहीं पर कुछ डैमेज हो जाए तो उसे भी रिपेयर कर देते हैं। तो मैंने लिख के रखा है कि नॉर्मल एंड रूटीन रिपेयर्स जो होते हैं वो revenue एक्सपेंडिचर्स होते हैं। चलिए थर्ड पॉइंट देखते हैं, for running the day to day operations of the business. अब आपको पता ही होगा कि एक बिजनेस को डेली बेसिस पे रन करने के लिए काफ़ी सारे खर्चे होते हैं और वो सारे खर्चे जो होते हैं वो revenue एक्सपेंडिचर्स होते हैं, जैसे कि आपका rent, rates, taxes, wages, salaries, carriage, insurance और अदर मिसलेनियस एक्सपेंसेस। तो ये सारे बिजनेस को रोज़ रोज़ चलाने के जो सब भी खर्चे हैं ये सारे revenue एक्सपेंडिचर्स होते हैं। इनसे हम day to day business operations को चला सकते हैं। तो ये तो थी revenue एक्सपेंडिचर्स की लिस्ट। एज ए जिस्ट मैं आपको बता दूं कि बिजनेस में जो होता है वो, चलिए हम एक ब्लैंक पेज में आपको ये एक्सप्लेन करके बताते हैं। बिजनेस का जो मेन प्रोसीड्योर होता है वो होता है आपका एक साइकिल। वो साइकिल कैसे चालू होता है? आपने गुड्स खरीदा, गुड्स खरीद के आपने उस पर प्रोसेसिंग करके या तो गुड्स खरीदा या आपने अगर रॉ मटेरियल खरीदा तो उसे आपने प्रोसेस करके फिनिश्ड गुड्स बनाया और फिनिश्ड गुड्स से आपने उसे रीसेल किया और उसे कैश में बदला और इसी कैश को यूज़ करके आप फिर से गुड्स या रॉ मटेरियल्स खरीदते हैं, फिर से उस पर प्रोडक्शन प्रोसेस चलाते हैं। अगर रॉ मटेरियल्स है तो प्रोडक्शन प्रोसेस, नहीं तो डायरेक्टली आप इसे गुड्स को प्रॉफिट पे बेच देते हैं। तो ये एक साइकिल चलती रहती है जहाँ पर आपकी, आपके हाथ में कैश आती है, फिर आप कैश से गुड्स खरीदते हैं, फिनिश गुड्स में बदलते हैं, प्रॉफिट में बेचते हैं, फिर कैश होती है। तो ये बिजनेस साइकिल जो है ये आपकी मेन एक्टिविटी है और इस एक्टिविटी के एंसिलियरी आपके बहुत सारे खर्चे होते हैं। मतलब इस साइकिल को चलाने के लिए आपके बहुत सारे खर्चे होते हैं, जैसे कि वेजेस, रेंट, फिर आपकी सैलरीज, फिर प्रोडक्शन कॉस्ट्स, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये सारे जो होते हैं, ये पूरी, ये पूरे खर्चे इस साइकिल को चलाने में जो खर्चा है, मतलब कैश से कैश की कन्वर्सन साइकिल और ये सारे एंसिलियरी एक्सपेंसेस, इन्हें हम revenue एक्सपेंडिचर्स कहते हैं। और इस पूरी साइकिल को चलाने में हम कुछ एसेट्स भी यूज़ करते हैं, फिक्स्ड एसेट्स। तो इन एसेट्स को मेंटेन करने का भी जो खर्चा है वो भी आपकी revenue एक्सपेंडिचर हो जाएगी। अब जैसे आप ये जो कैश कन्वर्सन कर रहे हैं, इसके लिए आपको एक फैक्ट्री चाहिए होगी, तो फैक्ट्री आपकी एसेट है, पर फैक्ट्री की मेंटेनेंस में जो खर्चे हो रहे हैं वो आपकी revenue एक्सपेंडिचर है, क्योंकि वो इस बिजनेस साइकिल का हिस्सा है। तो आशा करता हूँ कि आपको capital और revenue एक्सपेंडिचर्स की जो ये थिन लाइन ऑफ डिफरेंस है ये समझ में आई होगी। यहाँ पे एक पॉइंट डिस्कस करना बाकी रह गया था, वो है ये note. All items of revenue expenses go to the trading and profit and loss. यहाँ पर एक वर्ड मिस हो गया, trading and profit and loss account होगा ये। All items of revenue expenses go to the trading and profit and loss account provided they have been fully used up. अब क्या होता है कि अगर आपने कोई खर्चा किया revenue एक्सपेंडिचर और आपने उसका बेनिफिट फुल्ली एंजॉय कर लिया उस करंट accounting पीरियड में, तो वो जो है वो आपकी trading and profit and loss account में जाएंगी। और अगर बाई चांस कोई अनयूज्ड पोर्शन रह गया जो इस accounting पीरियड में आपने उसका बेनिफिट एंजॉय नहीं कर पाए, जैसे कुछ इंश्योरेंस प्रीमियम होते हैं जो हमेशा आ, आपकी accounting पीरियड से सिंक नहीं हो पाते उसकी पीरियड, हो सकता है कि आपने आपकी accounting पीरियड अप्रैल से लेके मार्च तक है, पर आपने इंश्योरेंस जनवरी टू दिसंबर दे के रखा है, तो कुछ उसकी बेनिफिट जो है वो आपकी accounting पीरियड को ओवरलैप करके दूसरी accounting पीरियड में जाती है, तो वो अनयूज्ड पोर्शन जो है वो आपकी बैलेंस शीट में अपीयर करेगा एज करंट एसेट। और अगर करंट ईयर में किसी revenue एक्सपेंडिचर का बेनिफिट आपने उठा लिया पर आपने अभी तक पेमेंट नहीं किया, वो वो एक्सपेंडिचर आउटस्टैंडिंग है, तो वो बैलेंस शीट में करंट लायबिलिटी के हिसाब से रिकॉर्ड होगी। इसका सबसे सिंपल एग्जांपल है कि मान लीजिए आपने इस साल अपने वर्कर्स को जो है वेजेस जो है वो कुछ नहीं दिया, मतलब उन्हें सौ रुपये वेजेस मिलने थे, उसकी जगह आपने सिर्फ एटी रुपीज़ ही पे किए हैं, तो ट्वेंटी रुपीज़ की जो आउटस्टैंडिंग वेजेस हैं वो आपकी बैलेंस शीट में करंट लायबिलिटी के हिसाब से दिखेगी as on the closing date of the accounting period. तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कृपया इसे Subscribe कर लें, क्योंकि मैं फ्यूचर में आपके लिए ऐसे videos लाता रहूँगा। इस CONCEPT में हम capital and revenue इनकम्स भी डिस्कस करेंगे पार्ट टू ऑफ द वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।